आज़मगढ़ के मुबारकपुर थाना क्षेत्र पाही मोड़ के पास मोहल्ला अमीलों में मंगलवार की दोपहर करीब बारह बजकर तीस मिनट पर बेटे ने लोहे की राड से ताबड़तोड़ वार करके अपनी मां को मौत के घाट उतार दिया। मां को मरा देखकर वह घर से भाग निकला। जब तक आस पड़ोस के लोग मौके पर पहुंचे इतने में देर हो चुकी थी। मां ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। स्थानीय लोगों ने इस वारदात की सूचना स्थानीय पुलिस को दी। सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और जांच पड़ताल में जुट गई। मिली जानकारी के अनुसार मुबारकपुर के मोहल्ला अमीलो निवासी सुखिया देवी साठ वर्षीय पत्नी उद्धव गौड़ घर में अकेली थी। बड़ा बेटा सुनील जो मानसिक रूप से विक्षिप्त है, उसे घर में ही सीकड़ से बांध कर रखा जाता है। मंगलवार की दोपहर किसी प्रकार से वह सीकड़ से खुल गया और राड से अपनी मां के ऊपर कई वार कर दिए, जिससे उसकी मां गंभीर रूप से घायल होकर गिर पड़ी और अचेत होकर घर के सामने ही दम तोड़ दिया। पति उद्धव किसी काम से बाहर गया था। बेटा अमरजीत ई रिक्शा लेकर बाहर गया था। घर से कुछ दूर छोटा बेटा दीपक बकरी चराने गया था। घर पर कोई नहीं था। घटना के बाद आस पड़ोस के लोग पहुंचे तो वह मृत अवस्था में पड़ी थी। मृतका बगल के गांव अतरडीहा में चौका बर्तन करती थी। पति ठेला लगाता था। तीन पुत्र अविवाहित हैं, जबकि चार पुत्रियां सविता, सरिता, सुनीता एवं उषा विवाहित हैं। मौके पर पहुंचे एस पी सिटी शैलेंद्र लाल ने बताया कि मुबारकपुर थाना क्षेत्र के अमीलो गांव निवासी सुखिया देवी की उनके बेटे सुनील ने लोहे की राड से हमला करके हत्या कर दी। सुनील मानसिक रूप से बीमार है, उसका दो हज़ार इक्कीस से इलाज चल रहा है। अभी वारदात के बाद भाग गया है। उसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीम गठित की गई है। जल्द ही उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
ये ग्राम अमीलों में लगभग दोपहर में बारह बजे आ, सुखिया देवी, जिनकी उम्र लगभग पचपन साल की है, इनके लड़के सुनील ने लोहे के रॉड से इनके ऊपर प्रहार किया, जिससे इनकी मृत्यु हो गई है। सुनील का इलाज मानसिक रूप से चल रहा था, मानसिक इलाज इसका चल रहा था दो हज़ार इक्कीस से। वर्तमान में ये कहीं अगल बगल कहीं भाग गया है। पुलिस की टीम गठित करी गई है, शीघ्र ही इसकी गिरफ्तारी कर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
C I B India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।